गाइज, आज मैं आपको लेकर चलता हूँ अपने PhonePe की स्क्रीन पर। यहाँ हम देखेंगे कि हमारे PhonePe का UPI PIN जो है हमारे बैंक का, उसे हम UPI PIN को कैसे रीसेट करेंगे या फिर चेंज करेंगे। अगर आप भूल गए हैं तो भी इसे रीसेट कर सकते हैं, या फिर आप रेगुलर बदलना भी बहुत ज़रूरी होता है तो आप इसको रेगुलरली बदल भी सकते हैं। तो चलते हैं दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये PhonePe का होम स्क्रीन है। इसमें फोर्थ नंबर पर दिया गया है चेक बैलेंस। हम सबसे पहले चेक बैलेंस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद फिर जो भी हमारा बैंक अकाउंट है, अगर नहीं है तो यहाँ से हम ऐड भी कर पाएंगे। इसके बाद हम अपने बैंक अकाउंट के सामने एरो लगा हुआ है वहाँ पर क्लिक करेंगे, कहीं पर भी क्लिक कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर मैं अपना कुछ गलत पिन डाल देता हूँ, पर मैंने ये अपना गलत पिन डाल दिया। उसके बाद फिर मैं यहाँ ये ब्लू टिक लगा हुआ है इस पर क्लिक करूँगा, ओके कर दिया मैंने। चलिए अब इसके बाद हम देखेंगे कि यहाँ देख देखिए लिख करके आ रहा है साफ साफ कि रॉन्ग UPI PIN. मेरा ये SBI का अकाउंट है और यहाँ पर लिखा हुआ है कि please check and try again. उसके सबसे नी, उसके नीचे लिखा हुआ है रीसेट पिन। तो हमें इसका मतलब है हमें पिन को दोबारा बनाना है, हमें पिन को दोबारा बनाना है। या फिर यहाँ पर एक और ऑप्शन दे रहा है कि री इंटर UPI PIN, मतलब कि अगर मैंने मुझे याद है तो मैं दोबारा कोशिश कर सकता हूँ। ठीक है, हालांकि मैं कोशिश नहीं करूँगा दोबारा। मैं यहाँ अपने UPI PIN को रीसेट करूँगा, तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा रीसेट पर। उसके बाद चलिए यहाँ पर ये मुझसे कुछ मेरे ATM की जानकारी मांग रहा है, डेबिट कार्ड या ATM card जो भी है उसकी डिटेल्स मांग रहा है। यहाँ पर लिखा हुआ है last six digit of your ATM card. चलिए यहाँ पर मुझे सिक्स डिजिट ATM card के डालना है, वैलिडिटी भी डालना है कि ये वैलिड कब तक के लिए है, यहाँ मंथ में और ईयर में। ये दोस्तों ये दोनों डिटेल्स आपको आपके ATM card के ऊपर लिखी मिल जाएंगी, जो कि आप बड़ी आसानी से देख सकते हैं। चलिए दोस्तों मैं डाल देता हूँ। उसके बाद ये पूछ से पूछ रहा है कि ये वैलिड कब तक के लिए है, तो ये मेरा कार्ड जो वैलिड है मैं उसकी वैलिडिटी भी डाल देता हूँ। मैंने यहाँ डाल दी है, मैं यहाँ पर प्रोसीड करूँगा इसको। दोस्तों यहाँ पर मुझे 43 सेकंड का टाइम दिया गया था और इसमें मुझे एक OTP दी है इन्होंने बैंक से। देखिए एक OTP generate हुई है, मैं यहाँ वो OTP डाल देता हूँ, ओके करूँगा। दोस्तों यहाँ पर लिख कर के आ रहा है कि मुझे सिक्स डिजिट का UPI PIN बनाना है।
मैं यहाँ पर अपना सिक्स डिजिट का UPI PIN मुझे जो आसानी से याद हो मैं उसे यहाँ पर बना लूँगा। यहाँ पर दोस्तों मैंने अपना नया UPI PIN डाल दिया। उसके बाद मुझे दोबारा कंफर्म करने के लिए बोल रहा है कि आप दोबारा उसे री इंटर करें। मैं यहाँ पर दोबारा री इंटर कर देता हूँ। चलिए मैंने यहाँ पर अपना दोबारा री इंटर अपना UPI PIN डाल दिया है। और दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हो यहाँ पर ये लिख कर के आ गया है कि UPI PIN successfully generated. दोस्तों मुझे बैंक से मैसेज भी आ गया है, इनबॉक्स खोल लेता हूँ। यहाँ पर आप ध्यान दें, इसमें लिखा हुआ है you have successfully set UPI PIN for BHIM SBI pay app. ठीक है, यहाँ पर इसका मतलब है अपन ने यहाँ इसे सक्सेसफुली क्रिएट कर लिया है दोस्तों। चलिए दोस्तों एक बार फिर से हम वापस अपने PhonePe के होम स्क्रीन पर आते आ गए हैं। उसके बाद अब हम यहाँ पर एक बार एक ट्रांजैक्शन करके देखें, देखते हैं कि ये हुआ है या नहीं। मैंने चेक बैलेंस पर क्लिक किया है, उसके बाद मैं अपने बैंक अकाउंट पर ओके करूँगा। Then after जो पिन हमने अभी बनाया था मैं उस पिन को इंटर करूँगा। देखते हैं ये बैंक बैलेंस बताता है या नहीं। दोस्तों यहाँ पर इसने शो कर दिया है कि मेरा बैलेंस। Thank you दोस्तों, I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। Thank you.